सुप्रीम कोर्ट में सबसे लंबे समय तक चले अयोध्या के राम जन्मभूमि के मुकदमे का निर्णय आने के बाद अब लोगों की निगाह राम मंदिर के निर्माण की ओर लगी है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने 9 नवंबर 2019 को फैसले में अयोध्या में ट्रस्ट के माध्यम से राम जन्मभूमि पर राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त किया था। देश की शीर्ष अदालत ने सरकार को तीन महीने में राम मंदिर के लिए ट्रस्ट गठन का आदेश दिया था। तीन महीने की समय सीमा खत्म होने में अब सिर्फ पांच दिन बचे हैं। इसके बाद भी केंद्र सरकार ने अभी तक राम मंदिर ट्रस्ट की घोषणा नहीं की है। रामनगरी अयोध्या में संतों में ट्रस्ट के निर्माण को लेकर बेहद बेचैनी है। सभी को इसके गठन का इंतजार है। उम्मीद की जा रही है कि केंद्र सरकार इसी हफ्ते में राम मंदिर ट्रस्ट की घोषणा कर सकती है। बाबरी मस्जिद पक्षकार इकबाल अंसारी चाहते हैं कि अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए केंद्र की सरकार जल्द से जल्द ट्रस्ट का निर्माण करे, जिससे अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का कार्य शुरू हो सके।